तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने हर किसी के लिए अलग अलग सिंबल का यूज़ किया हुआ है और ऐसी वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पर और कहीं देखने को नहीं मिलेगी। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे excel के अंदर सिंबल्स का यूज़ कर सकते हो। सभी सिंबल्स का आप यूज़ कर पाओगे excel के अंदर अगर आप इस वीडियो को complete देखते हो तो। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि ऐसी यूनिक वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी अगर आप सब्सक्राइब कर लोगे तो। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर दबा दो भाई। तो देखो भाई, यहाँ पर मैंने अलग अलग चीज़ के लिए अलग अलग symbols का यूज़ किया हुआ है। और अगर मैं इंसर्ट टैब के अंदर जाता हूँ, इंसर्ट टैब के अंदर जाने के बाद अगर मैं शेप्स पर क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो इनमें से कोई भी नहीं है। जो मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं, जो भी symbols हैं वो इसके अंदर नहीं है, इसमें शेप्स हैं। तो आप कैसे इसको यूज़ कर सकते हो, कैसे आप symbols लगा सकते हो और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव आप बना सकते हो अगर आप कोई भी डेटा बना रहे हो excel के अंदर। तो देखो आपको करना क्या है, मैं आपको पहले एक सीट पर लेके चलता हूँ, सीट टू पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा symbols आपको दिख जाएंगे। तो पहले हम इनको देख लेते हैं कि ये सिंबल कैसे हैं और आपको कैसे यूज़ करने हैं। तो सबसे पहले हम पहले सिंबल को देखते हैं कि क्या सिंबल है, और यहाँ पर आप सभी symbols को देख लो कि आपको किस किस तरह के symbols देखने को मिलेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ ऐसे symbols आपको देखने को मिलेंगे, आप इन सभी को symbols को यूज़ कर पाओगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ यहाँ पर राइट लेफ्ट अप डाउन सभी यहाँ पर symbols है हैंड के। उसके बाद में चलते हैं आगे, और आगे चलने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर सभी हैं। यहाँ पर देखो आप बैंक का एक यहाँ पर सिंबल है, उसके बाद में हाउस का है, बीच का है और रोड का है, और यहाँ पर मैग्नीफाइंग ग्लास का भी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा symbols हैं। अभी चलते हैं आगे। आगे आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा symbols और भी आ रहे हैं। यहाँ पर हैप्पी का आ रहा है, यहाँ पर सैड का आ रहा है, और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर माउंटेन का आ रहा है, यहाँ पर बॉम्ब का आ रहा है, यहाँ पर आज आ रहा है डेंजर का, यहाँ पर आई आ रही है, यहाँ पर आ रहा है ईयर। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा symbols हैं, और ये symbols काफ़ी ज़्यादा अगर आप यूज़ करोगे ना तो ये symbols आपके डेटा को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और काफ़ी ज़्यादा अच्छा बना देंगे दिखने में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये स्टेडियम का आ रहा है, ये यहाँ पर एक शिप आ रहा है बिल्कुल बड़ा वाला। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो यहाँ पर ये आ रहा है राइट का, ये आ रहा है रॉन्ग का। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये सभी symbols आप यूज़ कर पाओगे। तो आप यहाँ पर देख भी सकते हो यहाँ पर साउंड है और यहाँ पर साउंड नहीं है। तो आप इन सभी symbols को यूज़ कर पाओगे अगर आप इस वीडियो को complete देखते हो तो। तो अभी मैं नीचे आपको दिखाता हूँ, नीचे और भी symbols आपको मिल जाएंगे। तो देखो यहाँ पर आपको सभी symbols देखने को मिल जाएंगे, आप इन सभी symbols को यूज़ कर पाओगे। और देखो यहाँ पर ये alpha beta gama सभी जो symbols हैं हमारे मैथ के वो भी आ जाएंगे। अभी आप यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर ओमेगा है और अभी symbols नीचे भी आएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर कुछ symbols ऐसे हैं। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर कुछ ऐसे आपको दिख जाएंगे symbols.
फिर आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर एक चाबी का भी है, इसको आप लॉक के तरह यूज़ कर सकते हो, है ना। जहाँ आप लॉक लगाना चाहते हो वहाँ पर आप इस सिंबल को यूज़ कर सकते हो। उसके बाद में चलते हैं आगे नीचे, तो नीचे आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर कुछ ऐसे सिंबल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर म्यूजिक का सिंबल है और आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर और भी सिंबल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर डॉलर का सिंबल भी है। और आप आगे अगर हम आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सिंबल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। नॉट इज इक्वल टू और यहाँ पर प्लस माइनस सभी, मतलब सभी सिंबल्स आपको यहाँ पर ज़्यादातर, देखो मैं ये नहीं बोलूँगा सभी, लेकिन ज़्यादातर सिंबल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आप इन सभी सिंबल्स को अपनी excel सीट के अंदर यूज़ कर पाओगे, लगा पाओगे। तो देखो यहाँ पर वो आ चुके हैं सिंबल जिनका मैं बोल रहा था, पाई, फाई और यहाँ पर alpha beta जो भी है सभी सिंबल्स आ चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर ट्रेन है, यहाँ पर बस है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सिंबल्स हैं। तो आप इन सिंबल्स का यूज़ कर पाओगे अगर आप इस वीडियो को complete देखते हो तो। तो देखो यहाँ पर एम्बुलेंस का सिंबल भी आ गया है। तो ये कुछ सिंबल्स हैं जिनको आप यूज़ कर पाओगे अपनी excel सीट के अंदर। अभी जानते हैं कि आपको ये यूज़ करने कैसे हैं। तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं पहले, आप यहाँ पर थोड़ा गौर करिए। यहाँ पर जो हमने अल्फ़ाबेट लिखे हुए हैं वो ए बी सी डी के हमने ग्रेटर देन में लिखे हुए हैं, ठीक है। A B C D E F यहाँ तक मैंने जेड तक किया हुआ है और ये ग्रेटर देन में है, ठीक है। और आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है ये स्मॉल में, ठीक है, स्मॉल लेटर्स में। तो अभी आपको इनका यूज़ करना कैसे है वो चीज़ अभी आप देखो। अगर मैं होम टैब के अंदर जाता हूँ, मैं एक काम करता हूँ, इसको शो करा लेता हूँ कंट्रोल एफ वन से, तो ये हो गया शो। अभी मैं होम टैब पर क्लिक करूँगा तो अगर मैं करता हूँ यहाँ पर क्लिक, ठीक है, मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो आप यहाँ पर देखो यहाँ पर विंगडिंग्स करके एक फॉन्ट का जो वो है ना फॉर्मेट वो लगा हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। और ये बड़ा एल है, आप यहाँ पर देख सकते हो ये एल कैपिटल लेटर में है। और यहाँ पर अगर मैं एल लिख के इस वाले फॉन्ट को, फॉर्मेट को लगा दूंगा तो कुछ ऐसा बन जाएगा, ठीक है। एक काम करता हूँ, मैं व्यू टैब के अंदर जाता हूँ और मैं यहाँ पर सभी को शो करा लेता हूँ ताकि आपको थोड़ा अच्छा लगे, समझ में आए अच्छे से, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर मैंने एल लिखा हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मैंने एल लिखा हुआ है फॉर्मूला बार के अंदर, ठीक है। लेकिन आप यहाँ पर देखो होम टैब के अंदर ये जो फॉन्ट का फॉर्मेट है वो यहाँ पर विंगडिंग्स लगा हुआ है। अगर मैं इस पर क्लिक करके और अगर मैं नीचे आता हूं तो आप यहां पर देख सकते हो यहां पर विंगडिंग्स करके एक फॉन्ट का स्टाइल है वो यहां पर लगा हुआ है। और अगर मैं नीचे आता हूं तो देखो यहां पर चेंज हो रहा है, आप यहां पर थोड़ा गौर फरमाइएगा। यहां पर आप देखिए यहां पर ये चेंज होता है जैसे ही मैं इन फॉर्मेट को यहां पर करता हूं, ठीक है। तो देखिए अगर मैं कैपिटल लेटर्स में ए बी सी डी लिखता हूँ, देखो आप थोड़ा इस चीज़ को नोट कर लो, अगर आप भी बनाना चाहते हो अपने excel के अंदर इन सभी को तो आप एक चीज़ देखो यहाँ पर, और मैं आपसे ये बोलूँगा कि आप इनको एक बार अच्छे से बना लो जैसे मैंने बनाए हुए हैं। उसके बाद में आप सिंपली इनको कॉपी पेस्ट कर सकते हो एक जगह से दूसरी जगह। मैंने यहाँ पर जैसे किए हुए हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हो, इनको एक बार अच्छे से कर लो। अभी देखो भाई, आप नोट भी कर सकते हो अगर आप नोट करना चाहते हो तो। तो देखो, अगर आप कैपिटल लेटर में कोई भी चीज़ लिखते हो और अगर आप उसको सिलेक्ट करके और यहाँ पर ये जो है विंगडिंग्स थ्री करके इसका नाम है, फॉन्ट का नाम, अगर आप इसको करते हो और ए लिखते हो, समझ रहे हो, अगर आप ए लिखते हो कैपिटल लेटर में और ए को आप सिलेक्ट करके यहाँ पर इस फॉर्मेट को लगाते हो, जो यहाँ पर फॉन्ट का फॉर्मेट है, तो कुछ ऐसा आएगा, ठीक है। आप यहाँ पर फिर आगे देख सकते हो, यहाँ पर बी करोगे और इसको वही है विंगडिंग्स थ्री, इसको करोगे तो कुछ ऐसा आएगा। तो ऐसे कर करके यहाँ तक जेड तक है, आप यहाँ पर देख भी सकते हो आपको क्या क्या सिंबल्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, इस फॉर्मेट के अंदर, जो ये फॉन्ट का फॉर्मेट है इसके अंदर। उसके बाद में नीचे देखो भाई, नीचे अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो देखो यहाँ पर एक चीज़ और है, विंगडिंग्स थ्री, सॉरी यहाँ पर टू है, ऊपर थ्री था और यहाँ पर आपका टू है। अगर आप ए लिखोगे कैपिटल लेटर में और उसका फॉर्मेट चेंज कर दोगे, फॉन्ट का फॉर्मेट, इसको आप विंगडिंग्स टू कर दोगे, आप यहाँ पर क्लिक करके इनको यहाँ पर सेट कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। आपको ये नीचे देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर विंगडिंग्स टू थ्री आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर है। तो अगर आप इसको करोगे तो कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा सिंबल, ठीक है भाई। अभी देखो मैं थोड़ा और जूम करता हूँ एक बार, अभी सही है, ठीक है। अभी देखो अगर आप विंगडिंग्स टू करोगे और आप अगर बी लिखोगे तो ऐसा मिलेगा, सी करोगे तो ऐसा मिलेगा, ऐसे कर करके यहाँ तक जेड तक है, ठीक है। अभी देखो भाई ये हो गए हमारे दो विंगडिंग्स वन, सॉरी विंगडिंग्स थ्री और विंगडिंग्स टू, ठीक है। अभी अगर मैं नीचे क्लिक करूं तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर है विंगडिंग्स केवल, ठीक है, यहाँ पर केवल विंगडिंग्स है। और अगर आप विंगडिंग्स ए लिखोगे, देखो कैपिटल लेटर में अगर आप ए लिखोगे और फिर उसका फॉन्ट का स्टाइल यहाँ पर चेंज करोगे, इसको आप विंगडिंग्स कर दोगे तो कुछ ऐसा सिंबल आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसे कर करके आगे तक है, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पर देख लीजिए, आप सभी को नोट कर लीजिए, अगर मैं आपको एक एक करके बताऊंगा तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो देखो ये वाला रहेगा आपका जो फॉन्ट का स्टाइल है, ठीक है, और आप ए बी सी डी कर सकते हो। उसके बाद में अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा देखो ये कुछ एम टी एक्स्ट्रा, आप इसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद में अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आपको ये सिंबल्स देखने को मिलेंगे अगर आप इस वाले फॉन्ट फॉर्मेट को यूज़ करते हो तो। तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है भाई, जो जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर। उसके बाद में अगर मैं नीचे क्लिक करूँ तो आपको ये फॉर्मेट्स देखने को मिलेंगे अगर आप ए बी सी डी लिखते हो कैपिटल लेटर में और इस वाले फॉन्ट फॉर्मेट को सेट करे रखते हो तो। उसके बाद में है आपका नीचे ये, ये भाई आपका ये फॉन्ट है, ठीक है, ये फॉर्मेट है फॉन्ट का। और अगर आप कैपिटल लेटर में ए बी सी डी से और जेड तक लिखते हो और आप इस फॉर्मेट को यहाँ पर सेट कर रखते हो तो आपको ये ये चीज़ें देखने को मिलेंगी, आप यहाँ पर देख सकते हो। और आपको डब्ल्यू पर ये विंडो वाला जो सिंबल है वो देखने को मिल जाएगा अगर आप इस फॉर्मेट को रखते हो तो, और आप कैपिटल लेटर में अगर ए बी सी डी लिखते हो, अगर आप डब्ल्यू लिखते हो तो, ठीक है भाई, सिंपल है। अभी देखो आगे, आगे आपका है ये, ठीक है, एम एस आउटलुक। अगर आप ये वाला फॉन्ट सेट करके रखते हो और अगर आप ए बी सी डी लिखते हो कैपिटल लेटर में तो आपको ये वाले जो आपको सिंबल्स दिख रहे हैं आप इनको यूज़ कर पाओगे, इनको लगा पाओगे। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो, उसके बाद में है आपका ये। उसके बाद में अगर मैं नीचे क्लिक करूँ तो उसके बाद में आपको यहाँ पर सिंबल्स का ही मिल जाएगा, एक फॉन्ट का फॉर्मेट है जो, तो आप सिंबल्स करके इनको यूज़ कर पाओगे, ठीक है। अभी चलते हैं आगे। ये तो बात हो गई कैपिटल लेटर्स में। अगर आप अपने जो अल्फ़ाबेट है ए बी सी डी यहाँ तक जेड तक है, अगर आप कैपिटल लेटर में लिखोगे तो आपको यही चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है भाई। लेकिन अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पर स्मॉल लेटर्स में, ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपको ये ये सिंबल्स देखने को मिलेंगे। और अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ तो देखो इसमें इस ये फॉन्ट फॉर्मेट यूज़ हो रहा है। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ तो इसमें ये फॉन्ट फॉर्मेट यूज़ हो रहा है। और अगर मैं नीचे क्लिक करूं तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये फॉन्ट फॉर्मेट यूज़ हो रहा है और इसमें ये ये सिंबल्स आप लगा पाओगे। उसके बाद में आप यहाँ पर देखते चले जाओ, आप इस फॉर्मेट को यूज़ कर सकते हो। अगर आप मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो इस फॉर्मेट को अगर आप यूज़ करोगे फॉन्ट के फॉर्मेट को तो आप इन इन सिंबल्स को यूज़ कर पाओगे। उसके बाद में आपके ये कुछ सिंबल्स आ जाते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो। अगर आप इस फॉर्मेट को लगा के रखते हो तो अगर मैं नीचे क्लिक करूँ तो आप इस फॉर्मेट को यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर सिंबल का नाम है। अभी देखो यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पर इस वाले फॉन्ट फॉर्मेट को यूज़ कर पाओगे, ठीक है, स्टाइल को फॉन्ट स्टाइल। और अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर एक बाइसिकल बन रही है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर करोगे इसका विंगडिंग्स का, वेबडिंग्स, सॉरी वेबडिंग्स का, तो आप इन इन फॉर्मेट्स को यूज़ कर पाओगे, सॉरी इन इन सिंबल्स को यूज़ कर पाओगे। तो अगर मैं नीचे क्लिक करूंगा तो आप इसको देख सकते हो। अगर मैं नीचे क्लिक करूंगा तो आप इसको यहाँ पर लगा सकते हो। अगर मैं एक और करूंगा तो आप इसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पर सभी सिंबल्स को बता दिया कि आप इन सिंबल्स को कैसे बना सकते हो। और देखो मैं अगर कहीं पर भी क्लिक कर रहा हूँ तो आप यहाँ पर देखो फॉर्मूला बार के अंदर उसका ये सिंबल नहीं आ रहा है, उसका जो रियल में है जो मैंने लिखा हुआ है वो ऊपर आ रहा है, ठीक है। तो देखो अगर मैं यहाँ पर एम लिखूंगा कैपिटल में तो आप देखिए यहाँ पर कैपिटल एम है, यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर कैपिटल एम मैंने लिखा हुआ है, लेकिन मैंने फॉन्ट का स्टाइल यहाँ पर विंगडिंग्स लगाया हुआ है तो ये निकल के आ रहा है, ठीक है भाई, सिंपल है। अब ये देखो अगर मैं सीट थ्री पर चलता हूँ, सीट थ्री पर चलने के बाद में अभी आप देखो अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पर देखो यहाँ पर मैंने ये ही इसका फॉर्मेट है, ये इसका फॉर्मेट है, सिंपल है, ठीक है। जो होता है देखो मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और अगर मैं यहाँ पर कुछ लिखता हूँ, ठीक है, और मैंने इस पर क्लिक किया तो आप यहाँ पर देखो इसका फॉर्मेट ये ही है, लेकिन यहाँ पर देखो इसका फॉर्मेट ये है। अभी आप बोलोगे ये कैसे लग गया, तो इसका फॉर्मेट मैंने चेंज किया हुआ है। देखो कैसे करना है आपको मैं एक बार बता देता हूँ। मैं सिंपली यहाँ पर क्लिक करूँगा और मैं सिंपली यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर विन लिखता हूँ। विन लिखने के बाद में मैं स्पेस कर दूंगा, ठीक है। स्पेस करने के बाद में अभी देखो मैंने यहाँ पर क्या किया हुआ है, मैंने यहाँ पर किया कैपिटल लेटर में डब्ल्यू। तो मैं सिंपली यहाँ पर क्लिक करूंगा, डबल क्लिक, और मैं सिंपली यहाँ पर कैपिटल लेटर में डब्ल्यू लिख दूंगा, ठीक है। अभी मेरे को क्या करना है, अभी मेरे को सिंपली इसको करना है सिलेक्ट। इसको सिलेक्ट करने के बाद में अभी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो जो भी आप फॉर्मेट करना चाहते हो, ठीक है। तो मैं करूँगा क्या, आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आ जाएंगी।
और अभी मैं करूँगा क्या, मैं विंगडिंग्स करूँगा तो देखो ये वाला सिंबल आ जाएगा। अगर मैं इस पर करूँगा तो ये आ जाएगा, इस पर करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये सिंबल आ जाएगा। तो सिंपली मैंने यहाँ पर यूज़ किया हुआ है सिंपली पर्टिकुलर इस वर्ड के लिए, डब्ल्यू के लिए। तो देखो अगर मैं यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करूँगा डबल, तो आप यहाँ पर देखो यहाँ पर चेंज हो गया है, ठीक है। तो ऐसे आप यूज़ कर सकते हो। अभी देखो मैं आपको यहाँ पर लगा के दिखाता हूँ। तो सिंपली मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूँगा और डबल क्लिक मैंने किया यहाँ पर और सिंपली मैं यहाँ पर गया और अभी मैं करता क्या हूँ, मैं सिंपली उसको सर्च कर लेता हूँ जो इसका नाम है। तो अभी मैं नीचे आता हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हो ये वो फॉर्मेट है। तो मैंने इस पर क्लिक किया तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो ये यहाँ पर हमारा जो फॉर्मेट है फॉन्ट का वो यहाँ पर सेट हो चुका है। तो ऐसे आप लगा सकते हो अगर आप कोई भी चीज़ बना रहे हो excel के अंदर, कोई डेटा मेंटेन करते हो या फिर आप कुछ भी करते हो और अगर आप इन symbols का यूज़ करते हो तो वो काफ़ी अच्छा लगेगा, जो आपका फॉर्मेट रहेगा, जो आपका डेटा रहेगा। तो वीडियो कैसी लगी समझ में आ गई है तो नीचे कमेंट करना कि भाई अच्छी लगी वीडियो। और अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर दबा दो ताकि मैं ऐसी वीडियोस और आपके लिए बना पाऊँ। आप सब्सक्राइब करोगे तभी तो मैं आपके लिए बनाऊंगा, अगर आप सब्सक्राइब ही नहीं करोगे तो मैं किसके लिए वीडियोस बनाऊंगा, है ना। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर दबा दो ताकि मैं ऐसी आपके लिए यूनिक वीडियोस लाता रहूँ। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक कर देना, अच्छी लगी है लाइक ज़रूर कर देना। तो बस इतना ही था आज की वीडियो में, और कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। तो मिलते हैं आने वाली वीडियो में, और मिलेंगे तब जब आप सब्सक्राइब करोगे चैनल को। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर दबा दो भाई। तो मिलते हैं, बाय।